अगर आपको एक ऐसा Printer लेना है जो होम एंड ऑफिस दोनों के लिए बेस्ट हो और साथ ही प्रिंटिंग क्वालिटी भी अच्छी हो और बजट फ्रेंडली भी हो तो इस वीडियो में मैं आपको five best of best printer के बारे में बताने जा रहा हूँ, जो लॉन्ग लास्टिंग अच्छी बिल्ड क्वालिटी और अच्छी प्रिंटिंग क्वालिटी के साथ आती है। और हमेशा की तरह इन सभी प्रिंटर्स का सबसे लोएस्ट प्राइस का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जिसे आप बाद में चेकआउट कर सकते हैं। बट इन पाँच प्रिंटर्स के बारे में जानने से पहले मैं कुछ आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताने जा रहा हूँ, जिन्हें आपको बहुत ध्यान से सुनना है और समझना है, ताकि आप अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से अपने लिए परफेक्ट Printer ले पाए, जिसमें सबसे पहला पॉइंट आता है टाइप्स ऑफ प्रिंटर्स। तो बेसिकली तीन टाइप्स के प्रिंटर्स मार्केट में ज़्यादा पॉपुलर है, जिसमें सबसे पहला है इंकजेट Printer. अगर आपका बजट बहुत कम है और आपको थोड़ी बहुत प्रिंटिंग करनी होती है तो आप इंकजेट Printer परचेस कर सकते हैं, जिसको आप होम और ऑफिस के लिए और कलर और ब्लैक एंड वाइट प्रिंटिंग के लिए यूज़ कर सकते हैं। लेकिन आपको बहुत जल्दी और फास्ट प्रिंटिंग करनी रहती है तो ये Printer आपके लिए सही नहीं रहेगा, क्योंकि इसमें जब इंक ख़त्म हो जाता है तो इसका पूरा कार्ट्रिज ही चेंज करना पड़ जाता है, जिससे इसका प्रिंटिंग कॉस्ट थोड़ा महंगा पड़ जाता है। दूसरा आता है Ink Tank Printer. ये Printer काफ़ी अफोर्डेबल प्राइस में मिल जाता है, जिससे आप कलर, ब्लैक एंड वाइट हर तरीके से प्रिंटिंग कर सकते हैं और इसे भी आप होम, ऑफिस, शॉप वगैरह कहीं भी यूज़ कर सकते हैं। इस Printer में इंक ख़त्म हो जाने पर सिर्फ इसका Ink Tank को रिफिल करना रहता है, जिससे प्रिंटिंग कॉस्ट काफ़ी कम हो जाता है। तीसरा आता है लेज़र Printer. अगर आपको शॉप या वर्क प्लेस में लार्ज नंबर ऑफ शीट या जेरोक्स करनी रहती है और साथ ही फास्ट प्रिंटिंग की रिक्वायरमेंट रहती है, तब आपको एक लेज़र Printer परचेस करना चाहिए। लेकिन ये Printer थोड़ा एक्सपेंसिव होता है बाकी प्रिंटर्स के मुकाबले, बट ये हेवी ड्यूटी Printer है जो दो टाइप्स के आते हैं, एक सिर्फ black and white laser printer, दूसरा कलर लेज़र Printer. इस Printer में पाउडर इंक या टोनर का यूज़ किया जाता है, जो काफ़ी सस्ता होता है, जिससे प्रिंटिंग कॉस्ट भी काफ़ी कम पड़ती है। हम कोई भी Printer परचेस करते हैं तो उसमें प्रिंटिंग और कॉपिंग का फंक्शन तो होता ही है, बट बहुत सारे प्रिंटर्स में स्कैनिंग का फंक्शन नहीं होता। अब स्कैनिंग का बेनिफिट ये है कि आप कोई भी डॉक्यूमेंट्स, फोटोज़ या प्रॉपर्टीज़ पेपर वगैरह स्कैन करके अपने लैपटॉप, मोबाइल वगैरह में सेव करके रख सकते हैं, जिसकी स्कैनिंग क्वालिटी भी काफ़ी शानदार होती है। तो यहाँ पे ध्यान रहे कि आपको वही Printer लेना है जिसमें स्कैनिंग का भी फीचर हो। नेक्स्ट आता है प्रिंटिंग स्पीड। आपको Printer परचेस करने टाइम उसकी प्रिंटिंग स्पीड ज़रूर चेक करनी चाहिए कि वो एक मिनट में कितना पेज प्रिंट करके देता है और ये स्पीड आपके वर्क के लिए सूटेबल भी है या नहीं, जिसमें इंकजेट Printer की स्पीड बहुत कम होती है और लेज़र Printer और Ink Tank Printer का स्पीड काफ़ी अच्छा देखने को मिलता है। नेक्स्ट आता है कनेक्टिविटी एंड पोर्ट्स। हम जब भी कोई Printer लेते हैं तो उसमें यूएसबी पोर्ट का तो ऑप्शन होता ही है, जिससे लैन कनेक्शन के थ्रू प्रिंटिंग करते हैं। बट अगर Printer में वाईफाई या ब्लूटूथ का ऑप्शन मिल जाता है तो और भी ईजी ऑफ यूज़ होगा आपके लिए, ताकि आप मोबाइल वगैरह से भी डायरेक्टली प्रिंट कर सकें। नेक्स्ट ध्यान रहे कि Printer पे आपको एटलीस्ट वन ईयर की वारंटी ज़रूर मिलनी चाहिए, क्योंकि Printer पे जितना ज़्यादा वारंटी होगी समझो उसकी बिल्ड क्वालिटी और परफॉर्मेंस उतनी अच्छी होगी।
लास्टली और मोस्ट इंपॉर्टेंट कि आपको ये भी देख लेना है कि जिस ब्रांड का आप प्रिंटर परचेस करने जा रहे हो, उसका आफ्टर सेल सर्विस आपके सिटी में अवेलेबल है या नहीं। ओके सो इन्हीं सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को ध्यान में रख के मैं five best of best printer का रिव्यू करने जा रहा हूँ। बट उससे पहले आपको वीडियो यहाँ तक थोड़ा भी इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे मोटिवेट कर सकते हैं। ओके सो मेरे लिस्ट में नंबर फाइव पर आता है Canon PIXMA E four double seven inkjet printer. Canon का ये इंकजेट प्रिंटर बजट में आता है जो ऑल इन वन फीचर के साथ आता है। मतलब इसमें प्रिंटिंग, स्कैनिंग, कॉपी सारे फीचर्स मिल जाते हैं जो होम यूजेस, क्राफ्ट, प्रोजेक्ट और स्टडी पर्पज़ के लिए सही है। इसकी बिल्ड क्वालिटी की बात करूँ तो ये लाइट वेट प्लास्टिक मटेरियल का बना है, जिसका डिज़ाइन भी काफ़ी अच्छा है। प्रिंटिंग स्पीड की बात करूँ तो अगर आप black and white print out करते हैं तो एक मिनट में आठ पेजेस प्रिंट आउट होता है। वहीं कलर प्रिंटिंग करते हैं तो एक मिनट में चार पेजेस प्रिंट कर पाता है, जो मेरे हिसाब से थोड़ा स्लो है। प्रिंटिंग कॉस्ट की बात करूँ तो इसका ब्लैक एंड वाइट प्रिंट का कॉस्ट अप्रॉक्स 1.8 रुपीज़ और कलर प्रिंट का कॉस्ट 4.5 रुपीज़ के आसपास पड़ जाता है, जो कि थोड़ा कॉस्टली है। इस प्रिंटर में ए फोर पेपर की maximum input sheet capacity 60 pages तक का दिया गया है, मतलब आप एक साथ इस प्रिंटर में 60 पेजेस तक इंसर्ट कर सकते हैं। और साथ ही इसमें दो इंक कार्टेज भी मिल जाता है, एक ब्लैक के लिए और दूसरा कलर प्रिंटिंग के लिए, जिसे आपको रिप्लेस करना पड़ता है इंक खत्म हो जाने के बाद। इसकी कनेक्टिविटी एंड पोर्ट्स की बात करूँ तो इसमें वाईफाई दिया गया है और साथ ही सेल्फी ऐप भी दिया गया है, जिसे डाउनलोड करके आप मोबाइल से भी प्रिंटर इजीली ऑपरेट कर सकते हैं। और पोर्ट में यूएसबी पोर्ट मिल जाता है, जिसे लैन कनेक्शन के थ्रू आप प्रिंट आउट और स्कैनिंग वगैरह कर सकते हैं, जो विंडो और मैक दोनों ही ऑपरेटिंग सिस्टम में कंपैटिबल है। कैनन इस प्रिंटर पे एक साल की वारंटी देती है और इसका प्राइस चार से पाँच हज़ार के आसपास पड़ जाता है। इस प्रिंटर के कुछ प्रोज एंड कॉन्स की बात करूँ तो इसका प्रिंटिंग क्वालिटी अच्छी है, बजट फ्रेंडली है और इसमें वाईफाई और मोबाइल ऐप भी दिया गया है, जिससे मोबाइल से भी ऑपरेट कर सके। बट जैसा कि ये इंकजेट प्रिंटर है तो इसका पेपर प्रिंटिंग कॉस्ट थोड़ा ज़्यादा ही रहता है, जिसके कार्ट्रिज को बार बार आपको रिप्लेस करना पड़ता है। और इस प्रिंटर का सबसे लोएस्ट प्राइस का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, जहां से आप इसका ऑफर प्राइस भी जान सकते हैं और इसे परचेज भी कर सकते हैं। ओके सो मेरे लिस्ट में नंबर फोर पर आता है H P ink tank three hundred fifteen all in one printer. इस इंक टैंक प्रिंटर में ऑल इन वन फीचर मिल जाता है, जिसमें प्रिंट, स्कैन और कॉपी कर सकते हैं, जिसका यूज़ होम, ऑफिस और स्टूडेंट के लिए कर सकते हैं। और इसमें इंक टैंक दिया गया है, जिसे इंक खत्म हो जाने पर ईजिली इसे रिफिल कर सकते हैं, जो काफ़ी अफोर्डेबल प्रिंटिंग प्रोवाइड कराता है, जिसकी printing cost black and white page पे 12 पैसा और कलर पेजेस पे 25 पैसा के रेंज में पड़ जाता है, जो कि मेरे हिसाब से काफ़ी अफोर्डेबल है। इसकी बिल्ड क्वालिटी की बात करूं तो काफ़ी अच्छी प्लास्टिक मटेरियल का बना है, जो दो कलर वेरिएंट में अवेलेबल है। इसकी कलर प्रिंटिंग की मैक्सिमम स्पीड 15 पेजेस पर मिनट और ब्लैक एंड व्हाइट प्रिंटिंग की मैक्सिमम स्पीड 19 पेजेस पर मिनट तक मिल जाता है। इसमें मैक्सिमम प्रिंटिंग रेजोल्यूशन 1200 डीपीआई तक मिल जाता है, मतलब जितना ज़्यादा डीपीआई होगा प्रिंटिंग क्वालिटी उतनी अच्छी और क्लियर होगी। इस प्रिंटर में ए फोर, बी फाइव, लेटर और लीगल साइज के पेपर सपोर्ट करते हैं और साथ ही इसके इनपुट ट्रे में आप maximum 60 pages A four paper load कर सकते हैं। और ये प्रिंटर भी विंडो और मैक ऑपरेटिंग सिस्टम दोनों में कंपैटिबल है।
जैसा कि ये इंक टैंक प्रिंटर है तो इसमें आपको बार बार कार्ट्रिज चेंज करने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा। बस आपको कलर रिफिल करना रहता है टाइम टू टाइम, जिसमें आपको फोर मल्टी कलर इस प्रिंटर के साथ मिल जाता है। इसकी कनेक्टिविटी एंड पोर्ट्स की बात करूँ तो इसमें वाईफाई और ब्लूटूथ का ऑप्शन नहीं दिया गया है, बट इसमें आपको यूएसबी 2.0 का लाइन कनेक्शन मिल जाता है, जिसके थ्रू आप प्रिंट आउट कर सकते हैं, जो मैक्सिमम लोग यूएसबी कनेक्शन का ही यूज़ करते हैं प्रिंट आउट के लिए। एचपी इस प्रिंटर पे एक साल की वारंटी देती है और ये प्रिंटर नौ से दस हज़ार के रेंज में मिल जाता है। इसकी प्रोज एंड कॉन्स की बात करूँ तो ये इंक टैंक प्रिंटर है, जिसमें रिफिल करना काफ़ी ईजी होता है और प्रिंटिंग कॉस्ट भी काफ़ी कम आता है इसका। क्वालिटी ऑफ प्रिंटिंग काफ़ी शार्प देखने को मिलता है इसमें, बट प्रिंटिंग स्पीड थोड़ी कम है और इसमें वाईफाई या ब्लूटूथ का कोई वायरलेस कनेक्शन नहीं दिया गया है। लेकिन अगर आपको प्रिंटिंग लैपटॉप या कंप्यूटर से करना रहता है, ना कि मोबाइल से, तब आप इसे कंसीडर कर सकते हैं, जिसका सबसे लोएस्ट प्राइस का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ओके सो मेरे लिस्ट में नंबर तीन पर आता है Epson EcoTank L three two five zero all in one tank printer. Epson का इस मॉडल का बिल्ड क्वालिटी और परफॉर्मेंस मुझे काफ़ी अच्छा लगता है और इसका कस्टमर फीडबैक भी आप देखो तो 2000 से भी ज़्यादा लोगों ने फोर स्टार की रेटिंग दी है, जो कि एक अच्छी रेटिंग है। ब्लैक कलर में इसका डिज़ाइन तो काफ़ी अच्छा लगता ही है और साथ ही ये हेवी प्लास्टिक मटेरियल का बना है, जो काफ़ी ड्यूरेबल है। ये प्रिंटर भी ऑल इन वन फीचर के साथ आता है, जिसमें प्रिंट, स्कैन और कॉपी कर सकते हैं, जिसका यूज़ आप होम, ऑफिस, शॉप वगैरह में यूज़ कर सकते हैं सभी पर्पज़ के लिए। इसमें कलर प्रिंटिंग का मैक्सिमम स्पीड 15 पेजेस पर मिनट और ब्लैक एंड व्हाइट प्रिंटिंग का मैक्सिमम स्पीड 33 पेजेस पर मिनट मिल जाता है, जो कि काफ़ी फास्ट है। और प्रिंटिंग कॉस्ट इसमें ब्लैक एंड व्हाइट प्रिंटिंग का कॉस्ट 10 पैसा और कलर प्रिंटिंग 20 पैसे के लगभग पड़ जाता है, जो कि बहुत लो कॉस्ट है। इस प्रिंटर का प्रिंट रेजोल्यूशन 1440 डीपीआई तक मिल जाता है, जो इससे पहले वाले प्रिंटर के बारे में जो मैंने बताया था उससे भी बेटर प्रिंटिंग क्वालिटी इसमें मिलती है। पेपर साइज इसमें A four, A five, A six, B five, C six और डी एल वगैरह के लिए सूटेबल है। इस प्रिंटर का इनपुट ट्रे थोड़ा बड़ा है, जिसमें 100 पेजेस ए फोर पेपर आप लोड कर सकते हैं और साथ ही इस प्रिंटर के साथ चार मल्टी कलर्स इंक मिल जाता है रिफिल करने के लिए। इसके कनेक्टिविटी एंड पोर्ट्स की बात करूं तो इसमें आपको वाईफाई का ऑप्शन मिल जाता है, जिससे आप मोबाइल वगैरह भी कनेक्ट कर सकते हैं और यूएसबी लाइन कनेक्शन का भी ऑप्शन मिल जाता है। एप्सन इस प्रिंटर पे एक साल की वारंटी देती है और जैसा कि इस प्रिंटर पे काफ़ी अच्छी अच्छी फीचर्स मिल जाती है और प्रिंटिंग क्वालिटी भी काफ़ी अच्छा है इसका, तो इसका प्राइस भी थोड़ा ज़्यादा है, जो तेरह से पंद्रह हज़ार के आसपास पड़ जाता है। इसकी प्रोज एंड कॉन्स देख लेते हैं तो जैसा कि मैंने बताया कि काफ़ी अच्छी अच्छी इसमें फीचर मिल जाती है, प्रिंटिंग क्वालिटी टॉप क्लास है इसका, प्रिंटिंग कॉस्ट भी काफ़ी कम है इसका, बट इसका प्राइस थोड़ा ज़्यादा है और बहुत ज़्यादा हेवी ड्यूटी यूजेस के लिए ये सूटेबल नहीं है। बट अगर आपको लगातार प्रिंटर का यूज़ करना रहता है तो उसके लिए भी मैं आगे आपको कुछ प्रिंटर सजेस्ट करने जा रहा हूँ। इस प्रिंटर का भी सबसे लोएस्ट प्राइस का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ओके सो मेरे लिस्ट में नंबर टू पर आता है H P smart tank five eighty all in one ink tank printer. HP के इस मॉडल का डिज़ाइन काफ़ी प्रीमियम और स्टाइलिश है और इसमें भी आपको ऑल इन वन फीचर मिल जाता है, जिसमें प्रिंटिंग, स्कैनिंग और कॉपी कर सकते हैं, जिसमें यूएसबी लैन पोर्ट के साथ वाईफाई कनेक्टिविटी भी देखने को मिलता है, जो विंडो, मैक, आईओएस और एंड्रॉयड के लिए भी कंपेटेबल है। इस प्रिंटर में इंक रिफिल करने के बाद आप टोटल 6000 कलर पेजेस की प्रिंटिंग और 12000 ब्लैक एंड वाइट पेजेस की प्रिंटिंग कर सकते हैं, जिसमें कलर प्रिंटिंग की कॉस्ट 20 पैसे पर पेजेस और ब्लैक एंड वाइट पेजेस की प्रिंटिंग कॉस्ट 10 पैसे पर पेजेस के हिसाब से पड़ता है which is great. Maximum print resolution इसमें 1200 डीपीआई मिलता है, जिसमें स्कैनिंग क्वालिटी बहुत ही शानदार देखने को मिलता है। ये भी एक इंक टैंक प्रिंटर है, जिसमें फोर मल्टी कलर्स मिल जाते हैं रिफिल्स के लिए। और इस प्रिंटर में एक टाइम में आप 100 पेजेस लोड कर सकते हैं ए फोर साइज़ के। Maximum printing speed black and white में 12 पेजेस पर मिनट और कलर प्रिंटआउट में 5 पेजेस पर मिनट देखने को मिलता है। ये प्रिंटर एक साल की वारंटी के साथ आती है और इसमें एक साल की एक्सटेंड वारंटी भी मिल जाती है विच इज़ ग्रेट. और साथ ही इस प्रिंटर के साथ फायरबोल्ट का स्मार्ट वॉच भी फ्री क्लेम कर सकते हैं और ये ऑफर कब तक रहेगा डोंट नो. इसकी प्राइस की बात करूँ तो ये आपको चौदह से सोलह हज़ार के आसपास पड़ जाता है। इसकी प्रोज एंड कॉन्स भी देख लेते हैं। तो इस प्रिंटर का डिज़ाइन काफ़ी प्रीमियम है, सारे इंपॉर्टेंट फीचर्स इसमें मिल जाते हैं, प्रिंटिंग और स्कैनिंग क्वालिटी काफ़ी अच्छी है इसका, और नॉइज़ भी बहुत कम करता है प्रिंट आउट करने टाइम, बट इसकी प्रिंटिंग स्पीड थोड़ी स्लो मिलती है। और इस प्रिंटर का भी सबसे लोएस्ट प्राइस का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जिसे बाद में आप ज़रूर चेकआउट करें। ओके सो फाइनली मेरे लिस्ट में नंबर वन पर आता है ये भी एचपी के तरफ से laser jet tank one double zero five W printer. पहले के टाइम आप किसी भी ऑफिस या जेरोक्स शॉप पे गए होंगे तो आपने ये प्रिंटर ज़रूर देखा होगा, जो एचपी का सबसे सक्सेसफुल और डिमांडिंग प्रिंटर रहा, जो हेवी ड्यूटी के लिए भी सबसे best printer रहा। और इसी प्रिंटर का अपग्रेड मॉडल एचपी ने लॉन्च किया है, जो है laser jet one double zero five W. इस मॉडल का डिज़ाइन थोड़ा चेंज किया गया है और साथ ही इसमें वाईफाई का भी ऑप्शन दे दिया गया है, जो पहले वाले मॉडल में नहीं था, जिसे आप एचपी का एप्लीकेशन डाउनलोड करके मोबाइल से भी इजीली कंट्रोल कर सकते हैं। इस प्रिंटर का दो चीज़ काफ़ी अच्छा देखने को मिलता है, एक इसका प्रिंटिंग स्पीड जो 22 पेजेस पर मिनट में वर्क करता है और दूसरा इसका प्रिंटिंग क्वालिटी जो बहुत ही शार्प और डीप टेक्स्ट देखने को मिलता है, जो 1200 डीपीआई में आता है। इसमें इंक कार्टेज की जगह टोनर कार्टेज का यूज़ किया जाता है, जिसमें प्रिंटिंग पाउडर डाल के रिफिल किया जाता है और ये पाउडर बहुत ही सस्ता भी पड़ता है। और इस प्रिंटर में कितना पाउडर बचा है तो वो भी आप इस इंडिकेटर के थ्रू देख सकते हैं। प्रिंटर पेज इसमें ए फोर, लेटर, बी फाइव और लीगल पेजेस सूटेबल है। इसके इनपुट ट्रे में आप डेढ़ सौ ए फोर पेजेस को लोड कर सकते हैं और ये printer Window, Linux, Mac, iOS और एंड्रॉयड सभी के लिए कंपैटिबल है। बट हाँ, एक बात का ध्यान रहे कि ये प्रिंटर सिर्फ ब्लैक एंड वाइट प्रिंटिंग के साथ आता है, जो इंडिया में 60% लोग ब्लैक एंड वाइट प्रिंटर ही यूज़ करना ज़्यादा प्रेफर करते हैं, क्योंकि ये ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग होता है। तो जिन लोगों को सिर्फ ब्लैक एंड वाइट प्रिंटिंग से ही मतलब है और हेवी ड्यूटी के लिए यूज़ करना है तो ये प्रिंटर सबसे बेस्ट रहेगा आपके लिए। जैसा कि ये हेवी ड्यूटी प्रिंटर है तो इसका प्राइस भी थोड़ा ज़्यादा है, जो 20 से बाईस हज़ार के आसपास कॉस्ट करता है। प्रोज एंड कॉन्स की बात करूँ तो इसकी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, प्रिंटिंग क्वालिटी भी काफ़ी शार्प है, नौ पैसा के अराउंड प्रिंटिंग कॉस्ट इसका पड़ता है, टोनर कार्ट्रिज रिफिल के साथ ही आता है, बट जैसा कि इसमें कलर प्रिंटिंग का ऑप्शन नहीं मिलता और थोड़ा कॉस्टली भी है। और हाँ गाइज, मैंने सभी प्रिंटर का सबसे लोएस्ट प्राइस का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो एक बार सभी का प्राइस जरूर चेकआउट करें, क्योंकि वेबसाइट पे हमेशा ऑफिस से रिलेटेड प्रोडक्ट्स पे अच्छी अच्छी सेल चलती ही रहती है। ओके सो प्रिंटर से रिलेटेड जो भी आपका डाउट था वो क्लियर हो गया होगा।
बट फिर भी कोई सवाल या कन्फ्यूज़न हो तो प्लीज़ आप कमेंट कर दें, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर करूँगा। और इस चैनल पर हमेशा मैं इसी तरह का डिटेल वीडियोज़ लाता रहता हूँ, तो ऐसे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब रखें क्योंकि फ्यूचर में हमेशा काम ही आएगी। Thanks for watching guys, have a nice day.